आज वाले वीडियो में दोस्तों हम Scarfall 2.0 को टेस्ट करने जा रहे हैं एक पाँच साल पुराने फ़ोन के अंदर। अब यहाँ पे जिसके आप देख पा रहे होंगे ये एक मेरे पास फ़ोन है जो कि Realme 3 Pro है और इसको लॉन्च हुए काफ़ी समय हो चुका है। मैं आपको एक बार दिखा भी दूंगा, इसके अंदर एंड्रॉइड 11 का वर्जन है, उसी के साथ स्नैपड्रैगन का 710 का प्रोसेसर जो कि उस समय का काफ़ी तगड़ा था, चार जी बी की रैम है और सिक्सटी फोर जी बी की स्टोरेज है। वो एक बार मैं आपको क्रोम का इसके लॉन्च डेट दिखा दूँ तो वो है यहाँ पे अप्रैल ट्वेंटी नाइन टू थाउजेंड नाइनटीन और उसी समय जब ये लॉन्च हुआ था उसी शायद से फर्स्ट या सेकंड सेल के अंदर हमने इसको परचेज़ किया था और तब से गाइस हम इस वाले फ़ोन को रगड़ रहे हैं, मतलब भाई यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बात की जाना गाइस तो इसके अंदर अभी हम यहाँ पे Scarfall 2.0 को यहाँ पे जो है डाउनलोड करने वाले हैं और उसको यहाँ पे खेलने वाले हैं। तो फटाफट से अभी Scarfall 2.0 को डाउनलोड करता हूँ मैं, एट एट फोर एम बी का यहाँ पे कुछ दिखा रहा है और जो अल्ट्रा ग्राफिक्स है ना गाइस उसके अंदर हम इस वाले फ़ोन के अंदर इस वाले गेम को यहाँ पे मतलब Scarfall 2.0 को टेस्ट करेंगे। तो अगर आप यहाँ पे ऐसे ही पुराने सा मतलब जो है फ़ोन के अंदर गेम को खेलते हो तो आपका कैसा एक्सपीरियंस होता है वो आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। अब आप जैसे कि देख सकते हो मैंने सारा कुछ इंटरनल भी डाउनलोड कर लिया, मैच भी शुरू कर दिया और अभी यहाँ पे देख सकते हो फुल जायरो मैंने इसका ऑन किया तो वो भी यार काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। उस समय पे शायद से इस वाले फ़ोन की प्राइस ऐसे दस से ग्यारह हज़ार के कुछ आसपास थी और उस समय काफ़ी तगड़ा है फ़ोन था। और उस समय गाइस हमने इस वाले फ़ोन के अंदर पबजी को भी बहुत ही खेला है, उसी के साथ यहाँ पे गाइस हमने जो इसके अंदर बीजीएमआई को भी खेला है। तो बहुत दिन से हम इसको यूज़ करते आ रहे हैं और अभी भी यहाँ पे यूज़ कर ही रहे हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो इसके अंदर फर्स्ट इंप्रेशन के अंदर भाई अगर मैं बात की जाए तो बहुत ही मस्त और मक्खन यहाँ पे गेम चल रहा है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो भाई जो है अल्ट्रा ग्राफिक्स के अंदर भी कहीं भी मुझे जो है दिक्कत यहाँ पे नज़र नहीं आ रही, बहुत ही स्मूथ है, बढ़िया है। अब एक दिक्कत ये है भाई इस वाले फ़ोन के अंदर कि ये जो एंड्रॉइड 11 के अंदर चलता है और इसी के साथ यहाँ पे इसमें Realme 3.0 भी नहीं आया, तो इसके अंदर क्या है वो एफ पी एस मीटर नहीं है, तो आपको मैं एफ पी एस यहाँ पे नहीं दिखा पा रहा, पर मेरे को अभी एक अंदाज़ा लग चुका है कि किस टाइप से यहाँ पे एफ पी एस मिलते हैं। पर अभी आप देखोगे तो हम एक हॉट ड्रॉप वाले लोकेशन पे उतरे और यहाँ पे मुझे कहीं भी लैग वगैरह नज़र नहीं आया। फिर मैं यहाँ पे एक और मैच स्टार्ट किया और फिर मैं यहाँ पे आ गया कॉलेज वाले लोकेशन पे। अब यहाँ पे आप जैसे देखो कॉलेज वाले लोकेशन पे मैं आया भाई तो यहाँ पे एक बंदा वगैरह मिला। तो अगर बंदे बंदे के अंदर भी आप उतरोगे तो इतना कुछ हमें यहाँ पे लैग वगैरह या फ्रेम ड्रॉप वगैरह नज़र नहीं आ रहा। अब ऐसा हो सकता है कि अभी मैं शुरुआत शुरुआत में खेल रहा हूँ, अभी थोड़ा बहुत फ़ोन हीट वगैरह होगा तो फिर जाके हमें फ्रेम ड्रॉप मिले, वो तो हम आगे चल के देखेंगे। पर अभी के हिसाब से अल्ट्रा प्लस एक्सट्रीम पे मुझे कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं आ रही। तो यहीं पे आप यहाँ पे देख सकते हो दो जी बी के आसपास का अपना गेम है, मतलब वन पॉइंट एट जी बी के आसपास पकड़ लो। और इतने बड़े साइज़ का गेम होने के बावजूद कितना बढ़िया ये ऑप्टिमाइज़ है, मतलब पाँच साल पुराने फ़ोन के अंदर भाई ये चल रहा है, मतलब पाँच साल से भी ज़्यादा पुराना, पर हम पाँच साल पकड़ के चल लेते हैं। तो इतने साल पुराने फ़ोन के अंदर भी बहुत ही अच्छे से जो है अच्छे खासे ग्राफिक्स के अंदर सिक्सटी एफ पी एस निकाल के दे रहा है। अब एक पॉइंट में और आपके साथ जोड़ना चाहूँगा, अगर आप यहाँ पे जो है गेम नॉर्मली खेलते हो तो आपको कोई भी प्रॉब्लम इस वाले फ़ोन के अंदर नहीं होगी, ठीक है। पर आप बोलेंगे भाई आप मेरे को रिकॉर्डिंग भी करनी तो ना भाई रिकॉर्डिंग करोगे ना तो ऐसा अगर आपके पास पुराना फ़ोन है तो ऑब्वियसली बात है आपका गेम लैग होगा, ठीक है। और ये बात तो भाई होने वाली क्योंकि फ़ोन के अंदर ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा। पर भाई अगर आप नॉर्मली खेलते हो, नॉर्मली मेरे जैसे मतलब जो है बहुत सारे प्लेयर्स होते हैं कि वो सिर्फ खेलते भाई, रिकॉर्डिंग वकॉर्डिंग नहीं करते, ना ही कुछ करते, मज़े के लिए खेलते हैं, तो बहुत ही आसानी से आप ऐसा पुराने से पुराना फ़ोन भी है ना जिसके अंदर चार जी बी तीन जी बी रैम है और ऐसा ठीक ठाक सा प्रोसेसर है, हालांकि उस समय का ही प्रोसेसर तगड़ा था, ठीक है। तो प्रोसेसर्स आपको आपके फ़ोन के देखने पड़ेंगे, वो एक इंपॉर्टेंट बात है। आपका फ़ोन पुराना है, फोर जी है, फिर भी चल जाएगा, बस प्रोसेसर आपका बढ़िया है भाई ऐसा, तो भाई आप जो है बहुत ही आसानी से भाई जो है गेम को अच्छे खासे ग्राफिक्स के साथ, अच्छे खासे एफ पी एस के साथ खेल सकते हो। क्योंकि जो मेरा अभी यहाँ पे बैकग्राउंड में आपको गेम पे दिखा रहा हूँ, पाँच साल पुराना फ़ोन है और भाई उसके अंदर चार जी बी रैम है और भाई उसी के साथ यहाँ पे स्नैपड्रैगन का सेवन टेन का प्रोसेसर है, और फिर भी भाई जो है फ़ोन काफ़ी अच्छे से भाई मैनेज कर रहा है, काफ़ी अच्छे से चल रहा है, ग्राफिक्स वगैरह काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। अब हालांकि थोड़ा बहुत ब्राइटनेस वगैरह मैंने हाई कर दिया तो आपको थोड़े बहुत ग्राफिक्स अलग दिख रहे होंगे, पर वही अगर मैं खुद से बात करूँ ना भाई तो अल्ट्रा पे जैसे ग्राफिक्स चलनी चाहिए वैसे यहाँ पे चल रहे हैं। अब एक बार के लिए आपको मैं सेटिंग दिखाता हूँ तो अल्ट्रा प्लस एक्सट्रीम मैंने यहाँ पे सेट कर रखी है। अब हम यहाँ पे एक दूसरी लोकेशन पे आ चुके हैं और यहाँ पे अभी जो है हम थोड़े डिफरेंट डिफरेंट ग्राफिक्स यहाँ पे चेक करेंगे। उसी के साथ यहाँ पे थोड़ा फ़ोन अभी पीछे से यहाँ पे जो है हीट होना शुरू हो चुका है, तो इसकी मैं कवर यहाँ पे हटा देता हूँ जिससे हमें एक अंदाज़ा लगे और हीट भी थोड़ी बाहर निकले। अब इतना भी ज़्यादा हीट नहीं है, ठीक है। अगर आपको याद होगा तो हमने इंडस को गई जो है यहाँ पे मेरे नए वाले फ़ोन के अंदर ट्राई किया था, नए वाला नहीं मतलब इससे तो अच्छा थोड़ा अच्छा ही है, मतलब उससे तो थोड़ा नया ही है, मतलब उसको तीन साल अभी होने वाले हैं, इसको पाँच साल होने वाले हैं। तो वो मेरा रियल मी एट के अंदर हमने चेक किया था, पर वो कितना गंदा हीट हुआ था फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स, तो उतना हीट मुझे अभी यहाँ पे लग नहीं रहा है। इसका टेम्परेचर अभी होगा फोर्टी थ्री से फोर्टी टू के आसपास। और अगर मैं आपको एक बार सेटिंग दिखा दूँ तो अभी हम यहाँ पे अल्ट्रा पे कर रहे हैं, अभी हम हाई पे स्विच करते हैं और हाई पे आप जैसे देखोगे तो अभी भी भाई गेम काफ़ी स्मूथ है। अब जैसे ही थोड़ा फ़ोन हीट होता है ना कि तो आपको पता है फ्रेम ड्रॉप्स होना शुरू होते हैं और वो हर एक फ़ोन की प्रॉब्लम है ही। तो इसके अंदर भी भाई फिर अल्ट्रा पे खेलने के बाद अगर आप यहाँ पे अच्छे समय तक खेलते हो, आपके पंखा वंखा बंद रखते हो, क्योंकि अभी मेरा पंखा वंखा सब बंद है क्योंकि मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो भाई ऐसा कुछ आप रखते हो और फ़ोन हीट होता है तो ऑब्वियस सी बात है आपके एफ पी एस कम होंगे, फिर आपको मिलती है फोर्टी एफ पी एस के अराउंड, ठीक है। बाकी जायरो वगैरह इसके अंदर कोई डिले विले नहीं है भाई, अच्छे से भाई रिकॉल कंट्रोल वगैरह हो जाता है। और उसी के साथ अगर बात की जाए कि फिर अगर आपको ऐसा प्रॉब्लम आए तो आप क्या करोगे, फिर आप यहाँ पे थोड़ा ग्राफिक्स डाउन कर लो, फिर आप यहाँ पे हाई पे खेल लो, या फिर आप यहाँ पे मीडियम पे भी जा सकते हो। हाई मीडियम पे आपको अच्छे एफपीएस मिलेंगे और कांस्टेंट फिर सिक्सटी आ जाएंगे। फ़ोन का टेम्परेचर वगैरह भी यहाँ पे डाउन हो ही जाएगा, ठीक है, क्योंकि अभी हमने ग्राफिक्स का लोड जो है फ़ोन पे कम कर दिया है। तो ऐसा कुछ आपको यहाँ पे जो है देखने के लिए मिलने वाला। अगर आपके पास पुराना फ़ोन है तो आपका भाई ऐसा कुछ यहाँ पे एक्सपीरियंस होगा। आप वो एक बात आपको ध्यान रखने वाली है कि पुराना आपका फ़ोन है, ठीक है, पर उस समय पे आपका लो एंड डिवाइस था, मतलब उस समय मतलब एक मिड रेंज का डिवाइस था या लो एंड का डिवाइस था, आपको वो देखना पड़ेगा।
अब उस समय पे ये जो डिवाइस था ना काफ़ी तगड़ा डिवाइस था क्योंकि दस ग्यारह हज़ार के आसपास वो आता था और उस समय जैसे मैंने आपको बताया इसके अंदर प्रोसेसर वो बढ़िया होता था। तो वो एक आपको चीज़ देखनी पड़ेगी। अगर आप पुराना डिवाइस है आपका, पर पुराने डिवाइस के अंदर भी एकदम नॉर्मल यूज़ वाला फ़ोन आपने उस समय ले रखा था तो भाई ऐसा तो आपका नहीं चलेगा। फिर आपको जाना पड़ेगा एवरेज टू मीडियम के ग्राफिक्स के ऊपर। अल्ट्रा आप भूल जाओ, एवरेज मीडियम पे आपका जो है ये मक्खन चल जाएगा, वहाँ पे आपको सिक्सटी एफ पी एस मिल जाएंगे। और यहाँ पे आप डिफरेंस देख सकते हो ग्राफिक्स के अंदर, अभी सामने आप देख सकते हो जो एसी डक्ट की जाली जो है गाइस वो आप देखो कैसी नजर आ रही है एवरेज के ऊपर। और वही अगर हम यहाँ पे अल्ट्रा पे करें तो भाई अल्ट्रा पे आप देख सकते हो उसके अंदर कितनी ज़्यादा डिटेलिंग नज़र आ रही है। तो वैसी कुछ चीज़ें गाइस आपको जो है एवरेज और अल्ट्रा के अंदर डिफरेंस मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कौन से ग्राफिक्स आपको खेलने हैं और उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे सेटिंग सेट करनी पड़ेगी। उसी के साथ आपको फ़ोन का भी आपका ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप ज़्यादा ग्राफिक्स पे खेलोगे तो आपको बैटरी ड्रेन होगी, फ़ोन हीट होगा, ये प्रॉब्लम तो आपको आएंगी। पर आपको एफ पी एस तगड़े मिलेंगे, काफ़ी स्मूथली गेम चल जाता है और बढ़िया है। और मेरे हिसाब से दिखा तो काफ़ी अच्छे से भाई ऑप्टिमाइज यहाँ पे जो है गेम को कर रखा है लो एंड डिवाइस के लिए भी। तो आप बहुत ही आसानी से लो एंड डिवाइस के अंदर भी यहाँ पे खेल सकते हो। बहुत सारे बंदों के सवाल थे कि अगर आपके पास पुराना कोई फ़ोन है तो उसके अंदर टेस्ट करो, तो इसलिए मैंने टेस्ट किया। अब मेरे पास इससे भी कुछ दो फ़ोन पुराने थे, पर यार वो मैंने बेच दिया। एक शायद से तीन जी बी रैम वाला था और वो शायद से उसको तो अभी छः से सात साल होने वाले थे, शायद से वो सात साल उसको होने वाले थे। उसके अंदर वैसे हमने टेस्ट किया था, ठीक है, पर उसके अंदर भाई इतना स्मूथ नहीं था, तो एकदम इतना भी पुराना फ़ोन है, सात साल पुराना, तो आप भूल जाओ। बाकी ऐसा नॉर्मल आप सब फ़ोन है, तीन जी बी रैम है, तो आप बहुत ही आसानी से एवरेज टू मीडियम और चार जी बी है तो भाई उसके भी ऊपर यहाँ पे हाई तक भी आप पे जा सकते हो। तो ऐसा कुछ आपका एक्सपीरियंस होता है ऐसे वाले फ़ोन के अंदर। आप बताओ आपको वीडियो कैसा लगा, अगर आपने एंड तक देखा होगा तो आपको जरूर से मज़ा आया होगा। तो लाइक करो इस वाले वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करो और जो मैंने सेटिंग बताई है आप वो पे अप्लाई करो, आ, आपका गेम जो अच्छा चलेगा और अच्छी खासी एफ पी एस आपको देगा। तो मिलते हैं अभी सीधा नेक्स्ट वाले वीडियो के अंदर।